शहर की एक ठंडी शाम थी जब Baby Sheru और Baby Chittu अपनी नई खोज पर निकले। शहर के नीचे एक पुरानी सुनसान गुफा छिपी हुई थी जिसके बारे में कहा जाता था कि वह शापित है, लेकिन Baby Sheru लाल टी शर्ट और ग्रे shorts में अपनी जिज्ञासा को रोक नहीं पाया। उसका दोस्त Baby Chittu पीली टी शर्ट और नीले shorts में डरते हुए भी उसके साथ चल पड़ा। गुफा का प्रवेश द्वार एक पुराने भूले बिसरे निर्माण स्थल के पीछे छिपा था। जैसे ही वे उसके पास पहुंचे, अंदर से एक ठंडी हवा का झोंका आया जिसने उनकी रीढ़ में सिहरन पैदा कर दी। Baby Chittu की बड़ी हरी आंखें डर से चमक उठी। मुझे ये अच्छा नहीं लग रहा, उसने बुदबुदाया। Baby Sheru ने जवाब दिया, चिंता मत करो, हम बस अंदर झांकेंगे और वापस आ जाएंगे। गुफा के अंदर घुसते ही चारों ओर अजीब सी खामोशी थी। जैसे जैसे वे गहरे उतरते गए, दीवारों पर कुछ अजीब सी चमकती हुई चित्रकारी दिखने लगी। Baby Chittu ने सहमते हुए कहा, ये जगह बहुत डरावनी है। Baby Sheru ने भी महसूस किया कि कुछ सही नहीं था, लेकिन वह आगे बढ़ता रहा। जैसे जैसे वे आगे बढ़ते गए, गुफा की परछाइयां जीवित होने लगीं। Baby Chittu ने कांपते हुए कहा, शेरू, ये क्या हो रहा है? Baby Sheru ने चिट्टू का हाथ पकड़ा और चिल्लाया, भागो! और दोनों दोस्त तेजी से दौड़ने लगे, लेकिन परछाइयां उनका पीछा कर रही थीं। आखिरकार एक हल्की रोशनी दिखी और वे तेजी से बाहर भागे। जब वे शहर के एक पुराने मेट्रो स्टेशन में पहुंचे तो परछाइयां गायब हो गईं। Baby Chittu ने राहत की सांस ली और कहा, मैं फिर कभी उस गुफा के पास नहीं जाऊंगा। Baby Sheru ने भी सिर हिलाते हुए कहा, हाँ, आज का रोमांच काफी था।